1930 के आसपास जब भारत आज़ादी की लड़ाई लड़ रहा था, तब एक ऐसा इंसिडेंट सामने आया जिसने सबको शॉक कर दिया। एक चार साल की बच्ची जिसने दिल्ली में जन्म लिया था, वो अपने पिछले जन्म की कहानियां बता रही थी। उसने हर एक बात को इतनी डिटेल से बताया था जितना एक चार साल की बच्ची के लिए सोच पाना भी मुश्किल था। ये बात उस वक्त पूरे भारत में बहुत तेजी से फैली और जब गांधी जी तक पहुंची तो वो भी सोच में पड़ गई कि क्या ये सब सच में पॉसिबल है। तो चलो आज Shanti devi के पुनर्जन्म की कहानी के बारे में जानते हैं। राम राम, मैं हूं गजेंद्र, आप सभी का एक और नई वीडियो में स्वागत है। कहानी शुरू होती है 18 जनवरी 1902 से। मथुरा में चतुर्भुज नाम के एक आदमी के यहाँ एक बेटी पैदा हुई और उसका नाम रखा गया Lugdi devi। जैसे आप सब जानते हो, उस वक्त लोग कम उम्र में अपने बच्चों की शादियां कर देते थे, इसीलिए Lugdi devi की शादी भी 10 साल की उम्र में मथुरा में एक कपड़े की दुकान करने वाले केदारनाथ चौबे के साथ हो गई। अब उनकी जिंदगी में सब कुछ नॉर्मल चल रहा था। कुछ सालों के बाद Lugdi devi को मां बनने का मौका मिला। डिलीवरी के बाद उनका बच्चा तो बच गया, लेकिन उसके 10 दिन के बाद Lugdi devi ने दम तोड़ दिया। अब आता है कहानी में ट्विस्ट। इन सबके ठीक 10 महीने के बाद दिल्ली में एक बच्ची का जन्म होता है जिसका नाम रखा जाता है Shanti devi। शुरू में इस बच्ची के माँ बाप थोड़ी टेंशन में थे क्योंकि दूसरे बच्चों के कंपैरिजन में इसने बोलना थोड़ा लेट स्टार्ट किया था। जब Shanti devi 4 साल की हुई और बोलने लगी तो उसकी बातें सुनकर माँ बाप के होश उड़ गए। सबसे पहले तो उसने ये बोला कि ये मेरा घर नहीं है, मैं तो मथुरा की हूँ और मुझे अपने घर ले चलो। माँ बाप को शुरू में लगा कि छोटी बच्ची है, कुछ भी बोल रही है, और उन्होंने उसकी बात पे इतना ध्यान नहीं दिया। लेकिन धीरे धीरे उसने स्पेसिफिक चीजें बोलना शुरू की, जैसे कि मेरे पति मथुरा में द्वारिकाधीश मंदिर के सामने कपड़ों की दुकान करते हैं और उनके चेहरे पे एक काला निशान है। अब जब परिवार ने ऐसी बातें सुनी तो उनको लगा कि हो सकता है कि ये सच बोल रही है, क्योंकि हमारे धर्म में पुनर्जन्म की बातें हमेशा से बताई जाती थी। हाँ, लेकिन अभी वो इतना कॉमन नहीं थी, पर उसकी पॉसिबिलिटी को हमने कभी इग्नोर नहीं किया। अब ये सब बातें Shanti devi के स्कूल के हेडमास्टर को पता चली तो उन्होंने शांति से पूछा कि तुम्हारे पति का नाम क्या था। तब शांति ने उनको बताया कि मेरे पति का नाम है केदारनाथ चौबे। ये सुनकर उनके मन में एक क्यूरियोसिटी जागी कि एक छोटी सी बच्ची इतने कॉन्फिडेंस से ये बातें कर रही है तो उनको कम से कम एक बार इन सब चीजों को चेक जरूर करना चाहिए। तब मास्टर जी ने अपने रिश्तेदारों से बात की और पूछा तो पता चला कि मथुरा में एक केदारनाथ चौबे नाम का आदमी है जिसकी पत्नी अपने बच्चे को जन्म देने के 10 दिन बाद ही मर गई थी। ये सुनते ही मास्टर जी शॉक हो गए। इसका मतलब वो बच्ची जो भी बातें कर रही थी वो सब सच था। मास्टर जी ने ये फैसला किया कि अब वो केदारनाथ को Shanti devi से मिलवाएंगे और फिर देखेंगे कि वो केदारनाथ की शक्ल पहचान पाती है कि नहीं। मास्टर जी केदारनाथ को लेकर दिल्ली आ गए और उन्होंने Shanti devi के माँ बाप से कहा कि उसको ये बोलना कि मैं केदारनाथ के बड़े भाई को तुमसे मिलाने लाऊंगा ताकि पता चल सके कि Shanti devi केदारनाथ को पहचान पाती है कि नहीं। जैसे ही वो दोनों Shanti devi के घर पहुंचे, उसने तुरंत केदारनाथ को पहचान लिया और सभी को बोला कि ये मेरे पति है। ये सारी बातें सुनकर केदारनाथ को भी अजीब लग रहा था। फिर उन्होंने Shanti devi से बहुत सारे सवाल पूछे और उसने उन सभी सवालों के जवाब दे दिया, जैसे कि उनका घर कैसा था, उनके साथ क्या-क्या हुआ था, मतलब कि उन्होंने अपनी लाइफ कैसे गुजारी थी। इसमें केदारनाथ ने कुछ ऐसे सवाल भी पूछे जो सिर्फ वो और Lugdi devi ही जानते थे। और हुआ क्या, Shanti devi ने उन सभी सवालों का जवाब भी दे दिया। अब केदारनाथ को यकीन हो चुका था कि Shanti devi ही Lugdi devi का पुनर्जन्म है।
जैसी ये बात कंफर्म हुई, ये खबर पूरे भारत में तेजी से फैल गई। 1900 के उस टाइम में भारत अंग्रेजों से आजादी की लड़ाई लड़ रहा था और ये बात गांधी जी तक पहुंची। अब क्योंकि ये कोई ऐसी बात नहीं थी जिस पर विश्वास करना आसान था, तो गांधी जी ने एक पंद्रह मेंबर की कमीशन को बनाया और कहा कि आप जाओ और पता लगाओ कि सच क्या है। इस कमीशन के मेंबर्स में हर तरह के एक्सपर्ट शामिल थे। वो Shanti devi को लेकर मथुरा पहुंच गए। जैसे ही वो स्टेशन पे उतरे, वहां उनको एक आदमी मिला जिसको Shanti devi ने अपना जेठ बोलते हुए पहचान लिया। उसके बाद उस छोटी सी बच्ची ने अपने घर का रास्ता बताया। वहां पहुंचते ही सबने देखा कि वहां एक बुजुर्ग आदमी खड़ा था। शांति ने तुरंत उनका आशीर्वाद लिया और कहा कि ये मेरे ससुर है। ये सब देखकर अब कमीशन के मेंबर्स भी शॉक हो रहे थे। Shanti devi ने उन्हें सब कुछ बताया कि उनके घर का कौन सा सामान उस वक्त कहां कहां पड़ा था। अभी भी कुछ मेंबर्स को इन बातों पर विश्वास नहीं हो रहा था, तो Shanti devi ने कहा कि मैं ऊपर एक जगह पैसे छुपा के रखती थी, आप वहां जाओ तो आपको वो पैसे मिल जाएंगे। वो लोग वहां गए और उन्होंने बहुत ढूंढा लेकिन उनको कुछ नहीं मिला। तब केदारनाथ ने बताया कि Lugdi devi के मरने के बाद उसने वहां से वो पैसे उठा लिए थे। उसके बाद कमीशन के मेंबर्स ने बहुत सारे और सवाल पूछे और अपनी रिपोर्ट के रिजल्ट में ये बताया कि ये पुनर्जन्म की घटना एकदम रियल थी। जब ये सब हुआ तो उस वक्त के सभी अखबारों और मैगजीन्स में ये खबर छपे और इस केस को स्टडी करने के लिए दुनिया भर से लोग आए। कुछ ने कहा कि ये स्टोरी सिर्फ फेम पाने के लिए बनाई गई थी, पर कुछ रिसर्चर्स ने इसको वैलिड प्रूव किया। ये सब चलता रहा, पर Shanti devi ने पूरी जिंदगी किसी से शादी नहीं की और इकसठ साल की उम्र में उन्होंने दम तोड़ दिया। आज भी ऐसी बहुत सारी कहानियां हमारे सामने आती है जहां लोग पुनर्जन्म की बातें करते हैं। इनमें से बहुत सारी तो फेमस होने के लिए बनाई जाती है, लेकिन जो थोड़ी बहुत सच होती है उनमें दो बातें हमेशा से कॉमन देखी गई। पहली तो ये थी कि जब भी ऐसा हुआ, यानी कि जिस भी इंसान की जान गई तो वो एक्सीडेंटल डेथ थी, यानी कि उसकी उम्र पूरी होने के बीच में ही उसे जाना पड़ा था। और दूसरी ये कि पुनर्जन्म जब हुआ तो वो इंसान उसकी पिछली बॉडी के मरने के एग्जैक्ट दस महीने के बाद ही पैदा हुआ था। मतलब कि एक तरफ से कोई गया और उसी मोमेंट में उसने किसी और बॉडी के थ्रू जन्म ले लिया। हमारे धर्म में यह भी कहते हैं कि जब बच्चा छोटा होता है तो उसको अपने पिछले जन्म की सारी बातें याद रहती है, लेकिन वो जैसे जैसे बोलने लगता है वो सब कुछ भूलता जाता है। आप इसको लेकर क्या सोचते हैं मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। और भी ऐसी बहुत सारी कहानियां हैं जिनके बारे में आज हम नहीं जानते, जैसे कि उन्नीस सौ के आसपास एक टाइगर ने उत्तराखंड और नेपाल के इलाके में आतंक मचा रखा था। उसने चार सौ छत्तीस लोगों की जान ली थी, जिसकी वजह से उसका नाम Guinness book of world record में दर्ज हुआ था। अगर आपको उसके बारे में जानना है तो आप ये वीडियो जरूर देखना, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं आपसे फिर मिलूंगा किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए राम राम।